दोस्तो नमस्कार आजम बात करने वाले हैं बर्ल पूल के इस फ्रिज के बारे में दोस्तो लुक बाइच काफी बढ़िया है और भी इसमें काफी सारे कलर आते हैं मैं लिंक दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में आप कलर्स चेक कर सकते हैं यहां आपको मिल जाएगी बर्ल पूल की ब्रेंडिंग और यहां आपको मिल जाएगी 10 एर की कंप्रेसर की बारेंटी की ब्रेंडिंग तो दोस्तो एक अच्छी बात है कि आपको मिल जाती है 10 एर की कंप्रेसर बारेंटी दोस्तो अगर आप इसको चलाएंगे पूरी साल तो यहां आपको मिल जाएगी six sense की blending इसमें दी गई यह deep freezing six sense technology तो दोस्तों यह आपको मिल जाएँगे दो handle क्योंकि काफी बढ़िया है और chrome finish के साथ में आते हैं इससे इसका look और ज्यादा enhance हो जाता है यहां दिया गया है locking feature जिसके help से आप इसको lock कर सकते हैं अगर आपको जलू freeze की तरह भी इसको use कर पाएंगे और door में भी काफी space है अगर आपको इसकी freezing की जो capacity है या speed है वो कम तकरनी है बढ़ानी है तो यहां पर switch दिया गया है आप इसको adjust करके edge पर requirement change कर सकते हैं दोस्तों बात करते हैं हम main compartment के बारे में यह इसका main compartment है यहां पर उपयोग किया गया पास का जो की काफी मजबूत रहते हैं और look भी काफी निकर के अच्छा आता है इसमें ट्रे दी गई जिसमें आप छोटे मोड़े सावान डाल सकते हैं नीच से आपका बेजी टेबल कमपाट्मेंट जिसमें 7-8 kg बेजी टेबल आ जाएगी और यहां पर आप इसको adjust कर सकत जिया गया है आप उसके help से cooling को adjust कर सकते हैं left right गुमा के दोस्तों यह इसका door है door में नीचे बाले में सोड़ी सी कम जगए है लेकिन बीच बाले में इसमें काफी जगए है आराम से दो लिटर की quarter drink बाली चार बोतल आ जाएंगी उपर आप नीबू बगएरा अंडे बगए डाल सकते हैं तो दोस्तों यह था बर्ल पूल का 245 लिटर फ्रेज आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राब करना ना भूलें लिंक आपको इस फ्रेज का वीडियो के description में मिल जाएगा धन्यवाद